स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Nidhi academy पर। हम लोग SSC GD का अभ्यास प्रश्न पत्र कर रहे थे, उसी क्रम में आज हमें करना है प्रश्न संख्या 16। ठीक है, सेट हमारा 16 है। इस सेट को अगर आपको ऑनलाइन देना है तो आप इस वीडियो को देखने से पहले ऑनलाइन भी दे सकते हैं। ऑनलाइन किस तरह से आपको देना है तो उसके लिए आपको हमारे एप्लीकेशन पर जाना है। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, निधि अकेडमी एप्लीकेशन डाउनलोड करिए। इसमें ऑप्शन आपका आएगा टेस्ट सीरीज, जो ऑप्शन आपको दिया हुआ है, तो जब आप इस टेस्ट सीरीज पर क्लिक करते हैं तो आपको ये बैच मिल जाएगा। यहाँ पर SSC GD का टेस्ट पेपर दिया हुआ है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं है इसका। तो आप यहाँ पर जाकर इस टेस्ट पेपर को दे सकते हैं। इससे पहले आए हुए टेस्ट पेपर को भी यहाँ पे दे सकते हैं। ठीक है, इसके साथ ही आप में से बहुत सारे छात्र जो किसी अन्य परीक्षा की तैयारी भी कर रहे हैं और वो उसके लिए बैच देना चाहते हैं, तो नया बैच आपका शुरू हो गया है। सामान्य हिंदी लाइव बैच का नया बैच शुरू हो गया है। 26 दिसंबर से आपका बैच ये शुरू होने वाला है, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए दिए हुए नंबर पर कॉल कर लें। ठीक है, इसी तरह से आप में से बहुत सारे छात्र किताबों के बारे में जानना चाहते थे कि मैम आपकी कौन-कौन सी किताबें आती हैं, तो मैं बता देती हूँ। ऑनलाइन आपकी जो किताब मिल रही है Amazon या Flipkart पर, तो ये upsi और कांस्टेबल के लिए दी हुई सामान्य हिंदी की किताब है। उसके साथ ही SSC GD की सामान्य हिंदी की स्पेशल किताब है। उसी तरह से शब्दावली, ये आपकी वोकेबलरी है एक तरह से, जो, जो शब्दावली या आपकी परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, वो किताब आपको मिल जाती है। और पैट परीक्षा के लिए स्पेशल सामान्य हिंदी की किताब भी आपको यहाँ पे मिल जाती है। ठीक है, तो ऑनलाइन अभी हमारी यही किताबें हैं और भी किताबें आने वाली हैं, आपको पता चल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या वन। सबसे पहले हम प्रश्न करते हैं। प्रश्न संख्या वन कह रहा है यहाँ पर, रिक्त स्थान की पूर्ति करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द का प्रयोग करना है। रिक्त स्थान दिया हुआ है। वाक्य है, अनावृष्टि से फसल डॉट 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 गई, अनावृष्टि से फसल बर्बाद हो गई, अनावृष्टि से फसल गल गई, अनावृष्टि से फल फसल सूख गई, या अनावृष्टि से फसल नष्ट हो गई। तो अब आपको देखो कैसे यहाँ पे देखना है, आपके सामने दिया बर्बाद तो हो गई करेंगे तो बर्बाद शब्द निकल गया। अब गल गई, सूख गई या नष्ट हो गई, इनमें से कौन सा करना होगा उचित। ठीक है, तो आप इसको पहचानेंगे। सबसे पहले दिया है अनावृष्टि। अनावृष्टि का मतलब क्या होता है? अनावृष्टि का मतलब होता है बिल्कुल भी वर्षा ना होना। ठीक है, तो इस तरह से जब हमने अतिवृष्टि आएगा तो मतलब बहुत अधिक वर्षा होना, और अनावृष्टि मतलब वर्षा बिल्कुल नहीं होना, एक तरह से सूखा पड़ना। तो जब एक सूखा पड़ रही है तो फसल क्या होगी, गलेगी, सूखेगी के नष्ट होगी? तो आपको पता है जब सूखा पड़ रही है तो फसल सूख जाएगी, तो क्या हो जाएगा आंसर सी हो जाएगा, फसल सूख गई। बात समझ में आ गई? इसी तरह से आपको उत्तर देना होता है। चलो आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न दिया हुआ है यहाँ पे प्रश्न संख्या टू। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे के आ, का सटीक अर्थ दर्शाता हो। मुहावरा क्या है? पट्टी पढ़ाना। कहते हैं ना किसी के लिए कि अरे वो तो उसको हर समय पट्टी पढ़ाता रहता है। तो पट्टी पढ़ाने का मतलब क्या होगा? संबंध खत्म करना, सहारा लेना, व्यर्थ बदनाम करना या बुरी सलाह देना। तो पट्टी पढ़ाने का मतलब होता है बुरी सलाह देना। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी आ जाएगा। ठीक है, चलो अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या तीन कहता है रिक्त स्थान की पूर्ति करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द का प्रयोग करना है। शब्द दिया है मिस्टर दीपक समारोह में आए हैं तथा साथ में उनकी डॉट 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 भी उनके साथ आई हैं। तो साथ में उनकी स्त्री भी उनके साथ आई हैं, साथ में उनकी महिला भी उनके साथ आई हैं, साथ में उनकी पत्नी भी उनके साथ आई हैं, या साथ में उनकी नारी भी उनके साथ आई हैं। तो आपको पता है जब हम किसी व्यक्ति के लिए बात करते हैं तो हम उसके लिए पत्नी शब्द का प्रयोग करते हैं, यानी किसी व्यक्ति के साथ जो आ, उसकी स्त्री या उनकी अर्धांगिनी जो आती है उसके लिए पत्नी शब्द का प्रयोग यहाँ पर ज़्यादा सही है। ना तो स्त्री करेंगे, ना महिला करेंगे, ना नारी करेंगे, पत्नी। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। चलो प्रश्न संख्या चार। प्रश्न संख्या चार कहता है दिए गए युग्म में विलोम शब्द का असंगत युग्म चुनना है। असंगत मतलब जो गलत है, यानी जिसमें विलोम शब्द नहीं है वो आपको चुनना है। ऑप्शन ए दिया है रूक्ष और मृदुल, ऑप्शन बी वेद और पुराण, ऑप्शन सी प्राचीन और अर्वाचीन, ऑप्शन डी पुराना और नया। तो आपको पता है पुराना नया एक दूसरे का विलोम है। प्राचीन अर्वाचीन, प्राचीन मतलब पुराना, अर्वाचीन मतलब आधुनिक, दोनों एक दूसरे का विलोम है। रुक्ष और मृदुल, मृदुल मतलब मुलायम, रुक्ष मतलब खुरदरा कठोर। तो ये दो तीनों ही आपके क्या हैं, पर्याय विलोम हैं, लेकिन वेद पुराण एक दूसरे का विलोम नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, यही असंगत युग्म है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पांच। प्रश्न संख्या पांच कहता है कि दिए गए विकल्प का वो भाग ज्ञात करना है जिसमें कोई त्रुटि है। त्रुटि आपको देखनी है, वाक्य आपको दिया है, सरकार को आतंकवाद और अलगाववाद का समस्या से प्रभावी ढंग से निपटना चाहिए। अब इस वाक्य में क्या गलती है? तो आप देखते हैं कि अलगाववाद का समस्या जो यहाँ पे दिया हुआ है इसमें गलती है, यानी समस्या क्या है, स्त्रीलिंग होती है। ठीक है, तो समस्या से पहले जो कारक चिन्ह यहाँ पर लगा है, यानी ये हो गया संबंधी, और संबंधी से पहले यहाँ पे जो संबंध कारक लगा है यह भी क्या होना चाहिए था, स्त्रीलिंग होना चाहिए था। तो क्या होना चाहिए था, की होना चाहिए था, अलगाववाद की समस्या। तो जो त्रुटि है वो किस में आ गई है, वो टू में आ गई है। तो टू कहाँ है, ए में दिया हुआ है टू। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा।
चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छह। प्रश्न संख्या छह कहता है सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करिए। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। आदित्य, भूमिसुत, मयंक, मयंक या शशि। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत बारीकी सी यहाँ पे गलतियां हैं। इसमें जो सही शब्द है वो है शशि। शशि कहते हैं चंद्रमा को। अब ये मयंक नहीं, ये क्या मयंक नहीं है, ये क्या है? मयंक। तो यहाँ पर जो ये अंक की बिंदी लगी है, ये यहाँ ना लगकर क्या होती, यहाँ होती तो तब ये मयंक होता, ठीक है, सही वर्तनी इसकी। और ये भूमि नहीं भूमि होना चाहिए था, और ये आदित्य नहीं आदित्य होना चाहिए था। तो इन तीनों में गलती हो गई, ये भी गलत, ये भी गलत और ये भी गलत। तो आंसर क्या हो गया? डी हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या सात। प्रश्न संख्या सात कहता है निम्न में से कौन सा दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। यानी यहाँ पर दिया है वाक्यांश क्या है कि कही बात को बार बार कहना। एक बात कह दी गई है उसको बार बार कहना है, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? दोहराना, पुनः दोहराना या अग्रसूची या पुनरुक्ति। तो एक बात जो कह दी गई उसी बात को बार बार कहने को हम पुनरुक्ति कहते हैं, ठीक है। पुनः उक्ति मतलब पुनरुक्ति का मतलब हो गया पुनः उक्ति, यानी बार बार उक्ति, यानी बार बार कथन। तो कही बात को बार बार कहने को पुनरुक्ति कहते हैं, तो आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या आठ। प्रश्न संख्या आठ कहता है दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करना है जो दिए गए मुहावरे का सटीक अर्थ दर्शाता है। मुहावरा क्या है? अंक भरना। अंक भरना कहते हैं कि मीरा ने जैसे ही अपने पुत्र को देखा अंक भर लिया। मतलब क्या होता है? अंक भरने का मतलब होता है किसी को गोद में ले लेना, ठीक है। अंक का मतलब होता है गोद, ठीक। तो आंसर होता है सी। तो गोद में ले लेना हो जाएगा इसका भावार्थ। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या नाइन। प्रश्न संख्या नाइन कहता है दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करना है। प्रतिस्थापित करिए, किस शब्द को करना है? अब इसमें रेखांकित तो दिया नहीं है, लेकिन हम इसके ऑप्शन से देख सकते हैं कि ये कह रहा है बड़ी तीव्रता से, ठीक है ना, ये वाले हिस्से को। चलो ये टाइपिंग मिस्टेक प्रश्न में रही है। तो भारत में जनसंख्या बड़ी तीव्रता से बढ़ रही है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखना है दिया हुआ है। सबसे पहले तो देख लेते हैं इसमें क्या गलती है। तो गलती हमें नजर आ गई, तीव्रता नहीं तीव्रता होना चाहिए। तो ये तो इसमें वर्तनी अशुद्धि हो गई। तो हमें बड़ी तीव्र गति दिया है, तो गति में यहाँ मात्रा गलत हो गई, ठीक है। फिर आगे दिया है बड़ी तीव्र गति से, तो तीव्र गति ये सही लिख रहा है, तो ये हमारा सही हो सकता है। बड़ी तीव्र, फिर इसमें गलत आ गया, बदलाव की आवश्यकता है, तो ये कट गया। तो आंसर हमारा क्या हो गया? बी हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हमें उत्तर बी मिल जाता है।
नंबर दस, प्रश्न संख्या दस कहता है तुच्छ। तुच्छ शब्द किसका पर्यायवाची है? तुच्छ शब्द का पर्यायवाची आपको बताना है। शब्द दिया है कम, नीचा, उन्माद या अधम। तो तुच्छ कहते हैं निम्न व्यक्ति को या नीच व्यक्ति को या दुष्ट व्यक्ति को या अधम व्यक्ति को, ठीक है। तो तुच्छ अधम को कहते हैं, यह इसका पर्यायवाची हो जाएगा, बाकी और इसके पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। उन्माद का मतलब होता है एक तरह की सनक। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आता है, प्रश्न आता है ग्यारह। सही वर्तनी वाला शब्द नहीं है। पूरा प्रश्न पढ़ना है, केवल यहाँ से सही वर्तनी नहीं देखना, नहीं है पूछा है मतलब अशुद्ध वाक्य आपको बताना है, अशुद्ध यहाँ पे ऑप्शन बताना है। तो क्या दिया है? विस्मृत। विस्मृत के बाद दिया है अंतरराष्ट्रीय, फिर दिया है व्यवहारिक, फिर दिया है जगत जननी। तो ध्यान दीजिएगा, जगत जननी सही है, अंतरराष्ट्रीय सही है, विस्मृत सही है, व्यवहारिक नहीं व्यावहारिक होना चाहिए था। तो आंसर जो है वो देखो, इसको यहाँ से हटा के यहाँ लिखेंगे हम इसको, ये क्या होना चाहिए था? ये व्यवहारिक, ये उत्तर है हमारा, और इसे क्या लिखा होना चाहिए था? सही क्या होगा? व्यावहारिक, ठीक है। तो ये इसका शुद्ध रूप होता। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह। प्रश्न संख्या बारह कह रहा है दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं वाला चुनेंगे। मानव शरीर पर लगभग सत्तर प्रतिशत पानी पाया जाता है। अब आपको पता चल गया कि मानव शरीर पर पाया जाएगा कि मानव शरीर में पाया जाएगा, तो आपको पता चल गया कि पर का प्रयोग यहाँ पर गलत है। क्या होना चाहिए? में होना चाहिए। तो त्रुटि आपको कहाँ मिल गई? त्रुटि मिल गई वन में। तो वन कहाँ है यहाँ पर? तो वन है यहाँ डी में। तो उत्तर क्या हो गया? डी हो गया। समझ गए? चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तेरह। दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द। समानार्थी का मतलब होता है पर्यायवाची, ठीक। समानार्थी का मतलब है पर्यायवाची। तलवार शब्द है, तलवार का पर्यायवाची यहाँ पर बताना है। शब्द दिया है सर, शब्द दिया है खड़ग, शब्द दिया है खद्योत और शब्द दिया है भाला। तो तलवार का पर्यायवाची होता है खड़ग, खड़ग माने तलवार, ठीक है। सर का मतलब होता है बाण, बाण का पर्यायवाची है सर। खद्योत कहते हैं जुगनू को, ठीक है, खद्योत कहते हैं जुगनू। शब्द आ गया भाला, भाला तो आप जानते हो जो फेंक के चलाया जाता है, ठीक है। तो जो उत्तर है वो आपका क्या हो गया? वो हो गया बी।
बी इसका उत्तर हो गया तेरह का। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह। प्रश्न संख्या चौदह कहता है प्रतिस्थापित करना है हमें। प्रतिस्थापित में देखेंगे शब्द दिया है, वाक्य है हमारा, कल तक मेरी शंकाओं का निराकरण हो जाना चाहिए। और वाक्य शुद्धिकरण में मैंने आप लोगों को पढ़ाया है कि शंका और समस्या का समाधान होता है, और यहाँ लिखा है निराकरण। तो बस देखते ही आप लोग समझ गए होंगे समाधान कहाँ है, यहाँ है समाधान, बी आंसर हो जाएगा। बस हमें और ज्यादा देखने की भी जरूरत नहीं है, हमें वाक्य शुद्धिकरण करना है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पंद्रह। जो पहले रहा हो किंतु अब नहीं है, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? पूर्वज या प्रत्यक्ष या अभूतपूर्व या भूतपूर्व। तो देखो कहा है जो पहले रहा हो किंतु अब नहीं है, मतलब वर्तमान समय में उस पद पर नहीं है, तो उसको कहते हैं भूतपूर्व। ठीक है, उसको क्या कहते हैं? भूतपूर्व। चलो तो आंसर आपको डी पता चल गया। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सोलह। प्रश्न संख्या सोलह दिया है, नहीं प्रश्न संख्या सत्रह दिया हुआ है, ये गलत लिखा हुआ है, सोलह ही है हमारा प्रश्न। ठीक है, तो हेरंब किसका पर्यायवाची है? यहाँ पे दिया हुआ है हेरंब किसका पर्यायवाची है। ए ऑप्शन में दिया है लंबोदर और मयूर वाहन, बी ऑप्शन कहता है गिरिजा नंदन और हंस, सी ऑप्शन कहता है विनायक और गजानन, और डी ऑप्शन कहता है गणेश और षडानन। तो ध्यान दीजिएगा, हेरंब गणेश का पर्यायवाची होता है, लंबोदर गणेश का पर्यायवाची है, लेकिन मयूर वाहन जो है वो कार्तिकेय का पर्यायवाची है, तो इसलिए ए ऑप्शन कट जाएगा। गिरिजा नंदन गणेश को कहते हैं, गिरिजा, गिरिजा कहते हैं पार्वती को, और पार्वती का पुत्र मतलब गणेश हो गया। अब हंस जो है वो सूर्य को कहते हैं, तो ये कट गया। यहाँ दिया है विनायक, विनायक या सिद्धि विनायक गणेश को कहते हैं, गजानन तो गजानन भी गणेश को कहते हैं, तो इसमें दोनों ही गणेश के हैं। और डी में दिया है गणेश और षडानन, षडानन कार्तिकेय को कहते हैं, तो ये ऑप्शन कट गया, तो आपको आंसर मिल गया सी में ही गणेश का पर्यायवाची है। ठीक है, दोनों। तो इस तरह से पहचानना है, जब इस तरह के प्रश्न आते हैं तो इनमें हमेशा आपको क्रॉस विधि का ही सहारा लेना चाहिए। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह से बीस तक। ये गद्यांश है हमारा। तो पहला यहाँ पे दिया हुआ है हमारे सामने, जो विद्या की इच्छा रखता है वह डॉट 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 है। क्या है? जो विद्या की इच्छा रखता है वह शिक्षार्थी है, जो विद्या की इच्छा रखता है वह मनुष्य है, या जो विद्या की इच्छा रखता है वह आदमी है, या जो विद्या की इच्छा रखता है वह विद्यार्थी है। तो जो विद्या की इच्छा रखता है उसे विद्यार्थी कहते हैं, तो डी आंसर आ जाएगा यहाँ पर। ठीक है, चलो <clears throat> आगे बढ़ते हैं दूसरा पॉइंट, मनुष्य जीवन भर कुछ ना कुछ डॉट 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 की इच्छा रखता है। मनुष्य जीवन भर कुछ ना कुछ पढ़ने की इच्छा रखता है, मनुष्य जीवन भर कुछ ना कुछ सुनने की इच्छा रखता है, मनुष्य जीवन भर कुछ ना कुछ सीखने की इच्छा रखता है, या मनुष्य जीवन भर कुछ ना कुछ कहने की इच्छा रखता है। अब आप अगर ये देखोगे तो यहाँ पर चारों के चारों सेट हो जाएंगे, लेकिन हमें इसको लेना है किसके अनुसार, गद्यांश के अनुसार। तो गद्यांश में हमने तो बात करी है पहले विद्या की, कि विद्या को, विद्या की इच्छा रखने वाला वह क्या होता है, विद्यार्थी होता है। तो विद्यार्थी जब वो होता है तो विद्यार्थी के रूप में मनुष्य होता है, और जब मनुष्य के रूप में विद्यार्थी होता है तो वो सीखने की इच्छा रखता है, क्योंकि विद्यार्थी सीखता है। तो इसलिए यहाँ पे जो सटीक होगा वो क्या होगा, सी हो जाएगा, यानी सीखने की इच्छा रखता है। मनुष्य जीवन भर कुछ ना कुछ सीखने की इच्छा रखता है। तो हम यहाँ पर इसे रख लेते हैं। यहाँ पे हमने कहा था कि वो क्या है, एक विद्यार्थी है, ठीक है। मनुष्य जीवन भर कुछ ना कुछ सीखने की <clears throat> इच्छा रखता है। अब आगे बढ़ते हैं। इस दृष्टि से वह सदैव विद्यार्थी रहता है। अब मान लो अगर आप पीछे भी ना जाओ तो आप इसी पंक्ति में इससे भी समझ सकते हो, क्योंकि उसने कहा कि जब सीखने की इच्छा रखता है तो इसी वजह से वो सदैव क्या रहता है, विद्यार्थी रहता है। किंतु स्थूल रूप से मानव जीवन में विद्यार्थी विद्यार्थी काल डॉट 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 समय नहीं है। अब किसका समय नहीं है? <clears throat> मतलब कहता है कि स्थूल रूप से अगर हम वास्तव में देखें तो जो मानव का जीवन काल है, यानी मानव जीवन में जो विद्यार्थी काल है, यानी जब वो पढ़ाई करता है, अध्ययन करता है, तो वो काल कैसा नहीं है, बहुत लंबा समय नहीं है, बहुत छोटा समय नहीं है, बहुत मोटा समय नहीं है, बहुत पतला समय नहीं है। तो हमें पता चलता है कि जो विद्यार्थी काल है वो बहुत लंबा नहीं होता है ना। तो यहाँ पे बहुत छोटा नहीं है ऐसे कहना, क्योंकि बड़ा तो होता ही नहीं है, तो ये भी कट जाएगा, पतला नहीं आएगा, मोटा नहीं आएगा। तो आपको पता चल गया कि बहुत लंबा समय नहीं है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि विद्यार्थी काल बहुत लंबा समय नहीं है, ठीक है। तो बहुत लंबा समय नहीं है। आगे दिया है नंबर 20 में देखेंगे, यह मनुष्य के जीवन का डॉट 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 काल है। कैसा काल है? यह मनुष्य के जीवन का सुहाना काल है, यह मनुष्य के जीवन का स्वर्णिम काल है, यह मनुष्य के जीवन का लुभावना काल है, या यह मनुष्य के जीवन का आध्यात्मिक काल है। तो <clears throat> जब हम किसी अच्छे समय के बारे में बात करते हैं, जब वो बहुत ही अच्छा होता है, तो उस समय के लिए हम स्वर्णिम का प्रयोग करते हैं, ठीक है। स्वर्णिम का मतलब सोने के समान।
अब जब हम बात कर रहे हैं मनुष्य के जीवन में विद्यार्थी काल की, तो विद्यार्थी काल में मनुष्य अपना विकास कर रहा होता है, सीखने की इच्छा रखता है, सब कुछ सीख रहा होता है। तो मनुष्य के जीवन का स्वर्णिम काल उसका विद्यार्थी काल ही होता है। तो अब हम इस काल को किस नाम से जानेंगे? स्वर्णिम काल के नाम से जानेंगे। तो ये हमें पता होना चाहिए। तो इसमें कुछ ऐसा सोचने वाली बात नहीं है, सब कट जाएगा, बचेगा हमारा क्या? तो 20 का आंसर हो जाएगा स्वर्णिम। <clears throat> ठीक है, तो इस तरह से हम लिख लेंगे। यह काल हमारा क्या है? स्वर्णिम काल है। ठीक है, तो यह आ, हम ये कह सकते हैं यह मनुष्य के जीवन का स्वर्णिम काल है। तो इस तरह से आपको ये पैराग्राफ मिल जाता है और इस पैराग्राफ को यानी इस गद्यांश को आप अच्छी तरह से कर पाते हैं। तो ये हमने यहाँ पर 20 प्रश्न किए। तो आप लोगों ने कितने उत्तर सही किए, कितने प्रश्न आपके सही हुए, कमेंट बॉक्स में मुझको ज़रूर बताइएगा। और आज का पेपर भी हमेशा की तरह बहुत अच्छा और बहुत सरल था और उम्मीद करती हूँ आप सभी लोगों ने बहुत अच्छे ढंग से इसको सीखा होगा, समझा होगा। तो आप में से जो छात्र इसको ऑनलाइन के तरीके से करना चाहते हैं उनको इसे कहाँ से करना है, मैंने आप लोगों को ये पहले ही बताया है कि उनको इसको जो हमारा एप्लीकेशन है nidhi academy एप्लीकेशन, उस एप्लीकेशन पर जाकर टेस्ट सीरीज़ में जाना है और टेस्ट सीरीज़ में जाकर आपको यहाँ पर इसको ऑनलाइन के रूप में देना है और यहाँ जाके आप इसको दे सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर आज के लिए हम इतना ही करते हैं, फिर मिलते हैं अगली क्लास में अगले सेट पेपर के साथ।